Hello friends, मैं हूं विकास और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप अपने Android TV, Smart Tv यानी टीवी में एक Wireless Keyboard Kaise Connect कर सकते हो। वायरलेस माउस भी कनेक्ट हो जाता है सेम तरीके से जैसे बता रहा हूं मैं। तो वायरलेस आप कीबोर्ड कैसे कनेक्ट कर सकते हो, आइए जानते हैं। मेरे पास ये डेल कंपनी का है, आपका कोई सी भी कंपनी का हो, सबका सेम ही तरीका होता है। पर एक चीज़ ध्यान रखनी होती है, कीबोर्ड कनेक्ट करते समय आपका जो कीबोर्ड होना चाहिए वो प्लग एंड प्ले वाला ऑप्शन होना चाहिए। यानी कि अगर आप कीबोर्ड कनेक्ट करना चाहो तो उसके लिए कोई अलग से सॉफ्टवेयर डाउनलोड ना करना पड़े। तो ध्यान रखना है इस बात का आपको। इसके साथ आपको एक यूएसबी अडेप्टर मिल जाता है, उसी कंपनी का, उसी कीबोर्ड के या माउस के साथ आएगा जिस कंपनी का माउस है, जिस कंपनी का कीबोर्ड या माउस है। इस यूएसबी अडेप्टर को आपको लगाना है अपने टीवी के यूएसबी पोर्ट यानी पिछले वाले हिस्से में। कैसे लगाना है मैं बताता हूँ। तो हम कैमरे को उठाते हैं और लगा के बताते हैं। तो यहाँ पे हमारा टीवी है, तो हम इसे साइड करते हैं, उठाते हैं। तो पीछे की तरफ कुछ हिस्से दिए हुए हैं, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे एक यूएसबी पोर्ट है, आपका शायद नीचे की तरफ होगा, देखिएगा। तो हम इसको लगाते हैं इसके अंदर, आप भी लगा दीजिए। तो हमने लगा दिया है। अब हो सकता है आपका टीवी बंद हो जाए, तो यहाँ पे अपने टीवी को दोबारा चालू कर लीजिएगा रिमोट वगैरह से, और यहाँ पे आपका जो माउस है या कीबोर्ड है वो डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। इसके लिए आपको कोई भी ऐप डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा। यहाँ पे हम ऐसे पेज पे जाते हैं जहाँ पे हम इसे यूज़ करके देख सकें। जैसे कि हम यहाँ पे जाते हैं ऐप स्टोर के अंदर और यहाँ पे हम सर्च वाले ऑप्शन में जाते हैं ताकि हमारा कीबोर्ड चल सके। तो ये रहा हमारा कीबोर्ड और यहाँ पे हम प्रेस करते हैं ए, तो आप देख सकते हैं ये चालू हो चुका है। यहाँ पे हम सर्च करते हैं, लिखते हैं कुछ भी, तो ये प्रेस होता जाएगा। तो ऐसे आप इसको इस्तेमाल करें और ऐसे इसको यूज़ करें। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करना मत भूलिएगा।